एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं class 9, ठीक है, जो आप सभी का class 9 first terminal exam होने वाला है आप सभी का हिंदी का class 9 वाले बच्चों के लिए, उसके लिए हम लेकर आए हैं हिंदी के क्वेश्चन। जी हाँ, हम आप सभी को इसमें हिंदी के गेस क्वेश्चन देंगे जो आपके exam में आ सकता है। तो आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और जब जो क्वेश्चन देते हैं आप याद कर लीजिएगा क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन है, कहानी का प्लॉट के लेखक कौन है? तो आप सभी जानते हो ये कहानी के प्लॉट फर्स्ट चैप्टर है, इसके लेखक शिव पूजन सहाय हैं। एक का बी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है आप सभी का वो देखिए आगे कहता है कहानी का प्लॉट का मुख्य पात्र का नाम क्या है? तो मुख्य पात्र कौन है? भग जोगनी, सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन है, बारूद की पुड़िया थी। बारूद की पुड़िया कौन थी? तो बारूद की पुड़िया घोड़ी थी, ठीक है। आगे देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चार है, कहता है थानेदार की कमाई और डैश का तापना दोनों बराबर है। तो थानेदार की कमाई और फूस का तापना दोनों क्या है? बराबर है, ये बात कही गई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए, कहता है मुंशी जी के बड़े भाई क्या थे? तो मुंशी जी के बड़े भाई दरोगा थे। कौन थे? दरोगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः कहता है मुंशी जी ने क्या बेचकर दरोगा जी का श्राद्ध किया? तो घोड़ी को बेचकर, ठीक है। छः का सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि शिव पूजन सहाय की रचनाएँ कहाँ से प्रकाशित की गई? तो कहाँ से प्रकाश प्रकाशित किया गया था? तो पटना से। कहाँ से? पटना से। आगे देखिए कहता है भारत का पुरातन विद्यापीठ गद्य कौन सी विधा से ली गई है? जो भारत का पुरातन विद्यापीठ चैप्टर है ये क्या है? तो ये एक निबंध है। हम आप सभी को पढ़ाए थे कि कौन आप सभी कैसे कहानी के लेखक कौन विधा है और उसका लेखक कौन है, इस पर हम पढ़ाए हैं, ठीक है। तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। कहता है बुद्ध के समय नालंदा में क्या था? तो प्रव्रजकों का क्या था? आम्रवन था, ठीक है। आगे देख लीजिए कहता है कि फाहियान कहाँ का यात्री था? तो चीनी यात्री थे। फा-, फाहियान कहाँ के यात्री थे? चीनी यात्री थे। कहता है नालंदा के खंडहर अवशेष वर्तमान में किस जिले में है? तो न-, ग्यारह का जो आप सभी का राइट होगा नालंदा, नालंदा में ही है। आगे देखिए महा-, महावीर ने नालंदा में कितने दिनों का वर्षावास किया था? तो बारह का आप सभी का राइट होगा सी, चौदह दि-, दिनों का। आगे देखिए आगे क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है नालंदा का तारनाथ किस की जन्मभूमि बतलाया गया है? तो नालंदा का जो तारनाथ है वह सारिपुत्र की जन्मभूमि बताया गया है। आगे हर्षवर्धन के समय समय कौन सी चीज़ें यात्री भारत मतलब कौन चीनी यात्री भारत आए थे? तो फाहियान, आप सभी को पता होगा यहाँ पर वेल सॉरी चीनी यात्री तो फाहियान भी थे, लेकिन भारत आए थे यहाँ पर है तो आप सभी का वेनसांग हो जाएगा, ठीक है। आगे देख लीजिए, कहता है ग्राम गीतों के मानव जीवन के कैसे चित्रों के दर्शन होते हैं? तो प्राथमिक, ठीक है, कैसे चित्र? प्राथमिक। कहता है काले गीत का प्रारंभ, काल कला गीत, सॉरी कला गीत का आरंभ क्या है? तो कला गीत का आरंभ ग्राम गीत का मर्म जब चैप्टर पढ़ रहे होंगे तो उसमें पढ़ाया गया है, बताया गया है कि कला गीत का आरंभ ग्राम गीत से ही हुआ है। ग्राम गीत मतलब क्या? जो गांव समाज में जो गीत गाते हैं, महिलाएं लोग जो गाती है, ग्राम गीत क्या है? तो ग्राम गीत क्या है? तो आप सभी जानते होंगे ग्राम गीत क्या है, मस्तिष्क शिवानी। जो भी दिमाग में आया गांव में देखते होंगे कि आप सभी मतलब कुछ जो भी वाणी आती है दिमाग में सीधे उसे गाते रहते हैं, कोई भी लय बन जाता है तो वही क्या हुआ, ग्राम गीत हुआ। आगे देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर अठारह, लक्ष्मी नारायण सुधांशु का साहित्यिक जीवन किस रूप में आरंभ हुआ था? तो आप सभी का अठारह का सी नंबर हो जाएगा लाई राइट, आलोचक के रूप में। किसके रूप में? आलोचक के रूप में। ये क्वेश्चन आप सभी एक बार देख लीजिएगा, इसमें हमें कम कंफ्यूजन है क्योंकि इसमें एक कथाकार के रूप में भी है, ठीक है। तो आप इसे देख लीजिए एक बार ज़्यादा, लेकिन उम्मीद हमें एक कथाकार के ही रूप में लग रहा है, ठीक है। तो आप सभी एक बार देख लीजिएगा। कथा की ग्राम गीत का को कलम गीत का डैश माना जाता है, मेरुदंड, ये आप सभी पढ़े होंगे। ग्राम गीत को जो है कलम कला गीत का, यहाँ पर कला गीत होगा, ठीक है, का मेरुदंड माना जाता है। मेघदूत के रचयिता कौन थे? जानते होंगे कालिदास। कौन थे? कालिदास। आगे देखिए कहता है लाल पान की बेगम क्या है? तो लाल पान की जो बेगम है ये है आप सभी का क्या एक बहुत ही अच्छा कहानी है। कहता है लाल पान की बेगम की उपाधि किसे दी गई? तो बाईस का आप सभी का ए नंबर राइट होगा, बिरजू की माँ को। बिरजू की जो माँ थी उसे दी गई। लाल पान की बेगम का मुख्य पात्र कौन है? तो लाल पान की बेगम के मुख्य पात्र बिरजू की माँ, ठीक है। आगे देख लीजिए कहता क्या है क्वेश्चन नंबर चौबीस, चंपिया बिरजू की कौन थी? तो चंपिया जो थी, चंपिया वो बिरजू की कौन थी? तो बिरजू की बहन थी, ठीक है, ये नंबर राइट हो जाएगा। कहता है बिरजू की माँ की आराध्य देव कौन थे? तो बजरंग बली के। कौन थे? बजरंग बली। कहता है देश के स्वतंत्र हो जाने के बाद नेताओं और कार्यकर्ताओं का ध्यान किस ओर गया? तो किस ओर गया था? तो ग्रामोत्थान की ओर। किसके ओर? ग्रामोत्थान की ओर। कहता है अमृतलाल नागर के पिता का नाम क्या था? शिवराम नागर। क्या था? शिवराम नागर। कहता है भारत की मुख्य फिल्म कौन सी थी? तो भारत की मुख्य फिल्म राजा हरिश्चंद्र थी। राजा हरिश्चंद्र। अब बोलते फिल्म आएगा तो क्या हो जाएगा? आलम आरा। क्या हो जाएगा? आलम आरा। आगे देखिए कहता है भारत की सबसे पहले बोलती फिल्म, क्वेश्चन आ गया तो आलम आरा, ठीक है।
बोलती फ़िल्म आलम आरा। कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टी, भारतीय फ़िल्म उद्योग के जनक किसे कहा जाता है? तो दादा साहब फाल्के को, ठीक है। अगर आप भारतीय फ़िल्म में अच्छे करते हैं तो आप सभी को दादा साहब फाल्के अवार्ड भी दिया जाता है, ठीक है। कहता है भारत की पहली बॉक्स फ़िल्म जो थी वो लंका दहन थी। कौन सी थी? लंका दहन। आगे देखिए, आगे कहता है कलकत्ता में स्टार थिएटर की स्थापना किसने की थी? स्टीवेंसन। कौन के थे? स्टीवेंसन। आगे देखिए, कहता है शुरुआती दौर में फ़िल्मों के लोग किसे जानते थे? तो फीचर, ठीक है। यहाँ पर बाइस्कोप के नाम से पुकारते थे, बाइस्कोप के नाम से, ठीक है। पुकारते किस नाम से थे? बाइस्कोप के नाम से। कहता है विष्णु प्रभाकर के जीवन पर किसके जीवन दर्शन का प्रभाव पड़ा? तो देखिए यहाँ पर क्या क्या है ऑप्शन, महात्मा गांधी है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? ठीक है, विष्णु प्रभाकर के जीवन में ना, तो विष्णु प्रभाकर के जीवन में जो पड़ा था वो आर्य समाज का भी बहुत इफेक्ट पड़ा था और महात्मा गांधी का भी, यानी कि ये भी दोनों आप सभी का सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे आप सभी का क्वेश्चन नंबर यहाँ पर क्या पैंतीस, भारत में सर्वप्रथम सिनेमा कब और कहाँ दिखाई गई थी? तो आप सभी को पता होगा, ये आपका फर्स्ट ही पेज में है जब शुरू होता है। तो कहता है छः जुलाई अठारह सौ छियानवे को बम्बई में दिखाई गई थी, ठीक है। याद कर लीजिएगा, ये सारा क्वेश्चन आ सकता है। अष्टावक्र शारीरिक रूप से कैसा था? तो अष्टावक्र जो शारीरिक रूप से था वह कैसे क्या हो जाएगा? छत्तीस का आप सभी का ए नंबर हो जाएगा। क्यों? कमजोर था वो, क्या था? कमजोर, ठीक है। कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अष्टावक्र रोज शाम को खेमचा लगाकर क्या बेचा करता था? तो खेमचा लगाकर क्या बेचा करता था? तो आप सभी को पता होगा वो चाट बेचा करता था। क्या? चाट। आगे देखिए, अष्टावक्र कहाँ रहता था? तो आप सभी को जानते होंगे कि अष्टावक्र जो रहते थे वो रहते थे अंगे अंधेरी कोठरी में। और हम आप सभी को अष्टावक्र चैप्टर भी बताए हैं, chapter one two three four five six seven eight तक का हम क्वेश्चन आंसर डाल चुके हैं, ठीक है। तो आप सब्जेक्टिव में दिक्कत नहीं होगा, ऑब्जेक्टिव थोड़ा करवा देते हैं, ठीक है। अष्टावक्र मृत्यु के समय किसे पुकारता पुकारता था? तो माँ को पुकारता था। किसे? माँ को। जब उसका मृत्यु होता था तो वह माँ को पुकारता था। टॉल्स्टॉय का घर कहाँ था? तो आप सभी जानते होंगे क्या हो जाएगा? जापान हो जाएगा। जापान राइट आंसर होगा। इकतालीस में देखिए, टॉल्स्टॉय की पांडुलिपियों की नकल कौन करता था? तो उसके लेखक करते थे। कौन करते थे? लेखक, ठीक है। कहता है टॉल्स्टॉय के पुस्तकालय में कितने किताबें थी? तेईस हजार किताब था, ये आप सभी जानते होंगे। टॉल्स्टॉय के प्रसिद्ध उपन्यास है तो युद्ध और शांति, ठीक है। देखिए आप सभी का जो इसमें राइट आंसर होगा युद्ध और शांति तो थी, साथ में अन्ना कैरेनिना भी उस, उसी का उपन्यास थे, ठीक है। तो ये भी दोनों सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, टॉल्स्टॉय के घर में चित्रकारी का कौन <coughs> शौक किन्हें था, ठीक है।
मतलब टॉल्स्टॉय का जो घर था उसमें चित्रकारी का शौक था पत्नी और पुत्री को, ठीक है। कहता है टॉल्स्टॉय का अंतिम बार घर छोड़े तो उनके साथ कौन गया था? तो डॉक्टर गए थे। आगे देखिए, कहता है फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, जल संकट वाले राज्य का सबसे अच्छा उदाहरण है। तो जल संकट वाला राज्य जो है इसका सबसे अच्छा उदाहरण आप ले सकते हैं राजस्थान। वहाँ पर आप जानते होंगे मरुस्थल का क्षेत्र, ठीक है, वहाँ का जहाज ऊँट को कहा जाता है। कहता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, कौन सा शहर प्रकृति से मिलने वाले कम जल के लिए भी कभी रोना नहीं रोते? तो राजस्थान का शहर, ठीक है। कहता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, राजस्थान में वर्ष भर में औसतन कितना वर्षा होता है? तो फोर्टी एट का राइट आंसर साठ सेंटीमीटर। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, प्राचीन समय में राजस्थान की धरती पर चारों ओर क्या था? तो समुद्र था। क्या था बाबू? समुद्र। राजस्थान में त्रिकूट पर्वत कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। कहाँ है? जैसलमेर में। ये था आपका क्वेश्चन फिफ्टी। और अगर आप लोग कहिएगा कि सर और भी क्वेश्चन गेस करके दीजिए तो हम आप सभी को वैसे क्वेश्चन और भी देंगे जो आपके एग्जाम में सीधे आएगा, मतलब पेपर में आप सभी को देखने को मिलेगा। तो धन्यवाद। अगर आप सभी इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, या फिर हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा seven four eight eight six double zero six two zero पर व्हाट्सअप नंबर है मेरा, इस पर मैसेज करके ले सकते हैं इसका पीडीएफ। धन्यवाद जी, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।